तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप एक CSC संचालक हैं तो अगर आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना होता होगा और वॉलेट में पैसे ऐड करना होता होगा तो कैसे आप पैसों को ऐड कर सकते हैं अपने CSC आईडी में, आज की इस वीडियो में आपको जानने को मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने अपनी CSC आईडी को लॉगिन कर रखा है और यहाँ पर आपको वॉलेट दिखा रहा होगा और यहाँ पर देखिए आपको जैसे ही वॉलेट पर क्लिक करेंगे उसके बाद जो है यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और यहाँ पर अमाउंट आपको डाल देना है और यहाँ पर एक्सिस पीजी या फिर HDFC में आपको सेलेक्ट कर लेना है। और जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे उसके बाद जो है आपको ऐड मनी टू वॉलेट पर क्लिक कर देना है। Then उसके बाद जो है पेमेंट मोड के लिए यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको कार्ड नंबर डालना होगा, उसके बाद कार्ड का एक्सपायरी डेट डालना होगा मंथ में, और उसके बाद ईयर डालना होगा और आपके कार्ड के पीछे सीवीवी नंबर होता है 3 डिजिट का, उसको भी आपको डालना होगा। Then उसके बाद जैसे डाल देंगे मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद देखिए आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद सबमिट कर देना है। पेज को रिफ्रेश नहीं करना, थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। Then उसके बाद आपकी आईडी जो है दोबारा से आपको लॉगिन करना होगा, तो लॉगिन पर मैं क्लिक कर देता हूं। अब देखिए हमने यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पर क्लिक किया है, बिल पेमेंट पर चलते हैं। यहाँ पर हम फिल्टर करेंगे स्टेट को, यूपी उत्तर प्रदेश, उसके बाद मध्यांचल विद्युत निगम उत्तर प्रदेश। अब यहाँ पर देखिए राइट साइड पर सीए जहाँ लिखा है, आपको अकाउंट नंबर जो आप इलेक्ट्रिसिटी का होता है उसको यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद फीस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपका जो भी बिल अमाउंट होगा वो क्लियर दिखना शुरू हो जाएगा। पे पर हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर पिन नंबर डाल देना है। Then उसके बाद देखिए हमारा बिल जो है पेमेंट हो चुका है सक्सेसफुली। उसके बाद प्रिंट करने के लिए यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। आप चाहे पीडीएफ को सेव कर सकते हैं या आपका प्रिंटर कनेक्ट होगा तो उसको जो है आपको सेट कर लेना है। यहाँ से आप जो है साइज को कम कर सकते हैं प्रिंट के लिए। Then उसके बाद इंटर पर क्लिक करेंगे और हमारा प्रिंट आउट देखिए बाहर हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।